जय हिंद दोस्तों, आपका अपने YouTube channel totaltraininfo पर स्वागत है। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और railway की लेटेस्ट अपडेट के लिए नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं 12523 न्यू जलपाईगुड़ी नई दिल्ली सुपरफास्ट एक्सप्रेस ट्रेन की पूरी जानकारी। यदि आप लोगों में से किसी ने इस ट्रेन में सफ़र किया है तो अपना अनुभव कमेंट बॉक्स में बताएं। दोस्तों, कई बार वीडियो अपलोड करने के बाद ट्रेन का समय बदल जाता है, इसलिए लेटेस्ट समय सारिणी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये ट्रेन कहां से कहां तक चलती है, किस रूट से होकर जाती है, किस किस स्टेशन पर रुकती है, इस ट्रेन में कौन कौन सी सुविधाएं मिलती हैं, इस प्रकार की सभी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी हुई है। ये ट्रेन न्यू जलपाईगुड़ी जंक्शन और नई दिल्ली स्टेशन के बीच मंगलवार शनिवार को चलती है। ट्रेन 16 स्टेशनों पर रुकते हुए कुल 1500 किलोमीटर की दूरी लगभग 28 घंटे में पूरी करती है। इस ट्रेन की औसत स्पीड चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की है। अब मैं आपको कैटरिंग यानी खान पान से संबंधित जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में ऑनबोर्ड कैटरिंग और ई कैटरिंग की सुविधा आपको मिल जाएगी। अब मैं आपको इसके कोच कंपोजिशन के बारे में पूरी जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में second AC, third AC, sleeper class और सामान्य कोच का प्रयोग किया जाता है। अब मैं आपको लोकोमोटिव की जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का प्रयोग किया जाता है। अब मैं आपको ट्रेन के रूट की जानकारी देता हूं। ये ट्रेन छूटने से आधा घंटा पहले न्यू जलपाईगुड़ी जंक्शन स्टेशन पर आकर रुक जाती है और सुबह आठ बजकर पंद्रह मिनट पर रवाना होती है। इस ट्रेन का पहला हॉल्ट किशनगंज स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह नौ बजकर बीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दूसरा हॉल्ट कटिहार जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह ग्यारह बजकर तीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तीसरा हॉल्ट खगड़िया जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन दोपहर एक बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौथा हॉल्ट रुसेरा घाट स्टेशन है और यहाँ ट्रेन दोपहर दो बजकर चौंतीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पांचवां हॉल्ट समस्तीपुर जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन दोपहर तीन बजकर बीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का छठवां हॉल्ट मुजफ्फरपुर जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम चार बजकर दस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सातवां हॉल्ट हाजीपुर जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम पाँच बजकर पाँच मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का आठवां हॉल्ट सोनपुर जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम पाँच बजकर अठारह मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का नौवां हॉल्ट छपरा जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम छह बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दसवां हॉल्ट सीवान जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम सात बजकर चालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का ग्यारहवां हॉल्ट देवरिया सदर स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात आठ बजकर चवालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का बारहवां हॉल्ट गोरखपुर जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात नौ बजकर पचपन मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है।
इस ट्रेन का तेरहवां हॉल्ट गोंडा जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन मध्य रात्रि बारह बजकर पैंतीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौदहवां हॉल्ट लखनऊ चारबाग स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह तीन बजे पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पंद्रहवां हॉल्ट मुरादाबाद जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह आठ बजकर चालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन आठ मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सोलहवां हॉल्ट गाजियाबाद जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह ग्यारह बजकर नौ मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सत्रहवां और आखिरी हॉल्ट नई दिल्ली स्टेशन है और यहाँ ट्रेन दोपहर बारह बजे पहुँचती है। दोस्तों, मैंने इस वीडियो में किराए से संबंधित कोई जानकारी नहीं दी है, क्योंकि किराया हर स्टेशन से अलग अलग होता है और समय समय पर किराए में बदलाव भी होते रहते हैं। इसलिए किराए की जानकारी के लिए आप railway की ऑफिशियली साइट irctc.co.in पर देख सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों, यदि आपका इस वीडियो और ट्रेन से संबंधित कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हो, इसका जवाब जरूर दिया जाएगा। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। मुझसे करीब से जुड़ने के लिए मुझे Instagram पर फॉलो करना न भूलें। मेरा Instagram अकाउंट है Totaltraininfo. आपको कौन सी ट्रेन पसंद है या किस ट्रेन की जानकारी चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मैं उस ट्रेन का वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद।